सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं अच्छे होंगे, मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे और एग्जाम की तैयारी में व्यस्त होंगे। आप सभी को सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। हम लोग जो डिस्कशन कर रहे थे वो बिहार बोर्ड क्लास टेंथ के बच्चों के लिए, जो जिसका एग्जाम पंद्रह तारीख से शुरू होने वाला है, उनके लिए हम लोग क्वेश्चन बुकलेट सीरीज लाए हुए थे। वो बुकलेट सीरीज अभी यूट्यूब चैनल पे चल रहा है, तो हम लोग उसी को आज कंटिन्यू करने वाले हैं। और इस बुकलेट सीरीज को तो हम लोग ने कवर किया, आज हम लोगों ने कुछ VVI question लेके यहाँ पे उपस्थित हुए हैं। ये VVI question क्या होगा? ये क्वेश्चन छांटा हुआ क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन ऐसा क्वेश्चन है जिसको आप करके ही जाइएगा एग्जाम में, ठीक है। तो इसको आज हम लोग देखेंगे, जो ये जो क्वेश्चन होगा ये क्वेश्चन काफ़ी VVI होने वाला है। ये क्वेश्चन इसको निगलेक्ट करके आप जा रहे हैं तो समझिए आपका जो 50 नंबर का ऑब्जेक्टिव है उसमें से कम से कम 20 नंबर आपका कम हो जाएगा। हो सकता है इस क्वेश्चन का 20 से 25 क्वेश्चन लड़ जाए, ऐसा क्वेश्चन हम लोगों ने सेट किया। ये थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन आज हम लोग शुरू करने वाले हैं, जो थ्योरी पर अधिकांशतः बेस्ड होगा, ठीक है। और ये क्वेश्चन अधिकांशतः पूछा भी जाता है, थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन अधिकांशतः पूछा भी जाता है, इसलिए हम थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन को हम लेके आए हुए हैं, जो 50 क्वेश्चन का आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक है। तो ये डिस्कशन शुरू करते हैं हम लोग। आज का डिस्कशन दिख रहा होगा, ये मैथ By-Navneet Sir के द्वारा कराया जा रहा है। मेरा नाम नवनीत सर हुआ और ये कोचिंग फिलहाल ऑनलाइन अभी आप लोगों के बीच पहुंच रहा है, लेकिन ये कोचिंग फिलहाल पटना पोस्ट ऑफिस के पास Sarvottam Coaching Institute है, जो हम लोग ऑफलाइन चलाते हैं। इस ऑफलाइन क्लास में बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं जिनका रिजल्ट भी काफ़ी बेहतर रहा है। यहाँ से टॉपर भी स्टूडेंट आ चुके हैं, इसीलिए हम लोग ने, हम लोगों ने सोचा कि क्यों ना इसको हम लोग और अगला प्लेटफॉर्म किया जाए, मतलब इसको एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे लाया जाए ताकि और भी बच्चे जो यहाँ पे नहीं पहुँच पा रहे उसको पहुँच जाए। फिलहाल एक चीज़ और बता दें, ये बच्चे जो है यहाँ के बच्चे 95% भी यहाँ से ला चुके हैं। तो हम लोग शुरू करते हैं Sarvottam Coaching Institute के बैनर तले आज का ये <clears throat> most VVI question discussion, यानी क्लास टेंथ का most VVI question discussion है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, उसको हम लोग आज शुरू करने वाले हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर वन से हम लोग शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर वन कितना अच्छा है देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कितना किसका दशमलव प्रसार अशांत है। पहला ही क्वेश्चन अच्छा दिया हुआ है, किसका दशमलव प्रसार अशांत है। तो आप एक चीज पता होगा, दशमलव प्रसार अशांत किसका किसका होता है। तो अशांत दशमलव प्रसार किसका होगा, जिसका डिनोमिनेटर यानी कि हर के टू का पावर और पाँच के पावर में कुछ रहे, टू इंटू फाइव के पावर में कुछ रहे, तो ये क्या कहलाएगा इसका, ठीक है, ये क्या कहलाएगा इसका? शांत दशमलव तो कहलाएगा। बाद बाकी जो नहीं होगा वो क्या कहलाएगा? अशांत दशमलव कहलाएगा। तो हम लोग क्वेश्चन देखते हैं इसमें कौन सा क्या है, अशांत दशमलव है। कौन सा अशांत दशमलव होगा? अगर इसको तोड़ेंगे तो कितना होगा? तेईस बट्टे पचास को क्या लिख सकते हैं? पाँच गुने पाँच गुने दो लिख सकते हैं। देखो इसमें क्या दिख रहा है आपको, टू बट्टा पाँच का पावर दो और दो का पावर एक। ये कैसा दशमलव है? ये शांत दशमलव है। कैसा दशमलव है? शांत। लेकिन पूछा क्या है? अशांत दशमलव। इसको ध्यान रखिएगा, अशांत पूछता है कभी शांत पूछता है। इसमें से और तोड़ो, अगर सबको देखोगे तो thirty nine by two four three दिख रहा है, thirty nine by two four three, thirty nine by ये किसका टू फोर थ्री अगर फैक्टराइजेशन करेंगे तो कितना होगा? इसको थ्री से करो, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री वन जा थ्री, थ्री से कटेगा ट्वेंटी सेवन बार में, थ्री से कटेगा नाइन बार में, थ्री से कटेगा थ्री बार में, थ्री का पावर कितना आ गया फाइव। देखो इसको लिख सकते हैं थर्टी नाइन बाई थ्री का पावर फाइव। यही क्या होगा, देखो इसमें ना टू का पावर दिखा ना ही फाइव का पावर दिखा, तो ये क्या कहलाएगा इसका अशांत दशमलव कहलाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही दिख रहा है आपको? ऑप्शन नंबर बी क्या होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए। शांत दशमलव के लिए और अशांत दशमलव के लिए पूछता है क्वेश्चन। देखो अगर ये क्वेश्चन नहीं पूछेगा ना, क्वेश्चन हो सकता है इसका चेंज हो जाए, ठीक है, लेकिन ये चीज पूछ सकता है शांत और अशांत में यही टाइप का क्वेश्चन आएगा, इसलिए हम लोग इस क्वेश्चन को आज लेके आए हुए हैं। ये जो पचास क्वेश्चन है मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपको जो अगर करके चल जाइएगा इसी टाइप का क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टू चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, चलिए क्वेश्चन नंबर टू है, एक अशून्य परिमेय और अपरिमेय संख्या का गुणनफल क्या होगा। अशून्य परिमेय पता है जिसका मान क्या होगा, शून्य नहीं होगा। अशून्य परिमेय जिसका परिमेय संख्या क्या होना चाहिए, परिमेय संख्या किसको बोलते हैं, जिसमें पी वाई क्यू के रूप में रहे, ठीक है। तो अपरिमेय संख्या क्या होगा और परिमेय संख्या का गुणनफल, दोनों का गुणनफल क्या होगा। तो परिमेय संख्या क्या होगा, मान लेते हैं एक परिमेय संख्या एक है, अशून्य परिमेय संख्या हो गया, और मान लेते हैं अंडर रूट क्या है एक, फाइव अपरिमेय संख्या है। इस दोनों का गुणनफल क्या आएगा, इस दोनों का गुणनफल क्या आएगा, अंडर रूट फाइव के बराबर। अगर टू भी ले लो, two into under root three ले लो, क्या होगा, टू अंडर रूट थ्री। इस देखो इस दोनों का मल्टीपल हमेशा गुणनफल हमेशा क्या आता है, तो हमेशा एक अपरिमेय संख्या आता है। क्या आता है, एक अपरिमेय संख्या होता है। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, आंसर नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है three number question. Three number question क्या है, थ्री नंबर क्वेश्चन है zero point seven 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 seven, zero point seven seven को क्या लिख सकते हैं हम लोग, इसको मान ले, इसको लिखने के लिए एक तरीका हम लोग आपको बता चुके थे, ओला ऑनलाइन आंसर हम लोग बता चुके थे क्या। देखो अगर इस पे सेवन पे रेकरिंग है, इसको लिख सकते हैं जीरो पॉइंट सेवन पे रेकरिंग है, तो इसको लिखने के लिए क्या बताए थे, ये जो सेवन है इसको ऊपर में लिख दो बाई इस, देखो इस किसने कितने नंबर पे रेकरिंग दिख रहा है तुमको, कितने नंबर पे रिपीटिंग नंबर दिख रहा है, रिपीटिंग नंबर कौन है, सेवन, कितना बार रिपीटेड है, सेवन ही एक नंबर है जो रिपीटेड है बार बार, तो कितना उस उतना क्या करो नीचे नाइन डाल दो, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सेवन बाय नाइन के बराबर। आंसर कौन सा हो जाएगा, सेवन बाय नाइन के बराबर होगा। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। इसका डिस्कशन जो है हम लोग जो पहला प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किए थे 2023 का, उसमें हम लोग इसका डिटेल्स में बता चुके हैं, तो उस वहां से जाकर आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, यदि एक मीनार के पाद से 10 मीटर दूर स्थित बिंदु पर मीनार का उन्नयन कोण 60 डिग्री है तो मीनार की ऊंचाई क्या होगी। <clears throat> देखो क्वेश्चन क्या है, एक मीनार के पाद से, मीनार मान लेते हैं कि ए बी एक मीनार है, ये ए बी क्या है, एक मीनार है, और मीनार के पाद से, पाद मतलब क्या होता है, बेस, यानी इसको बोलते हैं हम लोग पाद से 10 मीटर दूर स्थित बिंदु, यहां से कोई 10 मीटर दूर स्थित कोई बिंदु है, मीनार का उन्नयन कोण 60 डिग्री है। यहां से देखो मीनार का उन्नयन कोण कितना बता रहा है, 60 डिग्री के बराबर बता रहा है। तब मीनार की ऊंचाई क्या है, मीनार की ऊंचाई पूछ रही है, यानी ए बी का वैल्यू पूछ रहा है क्या होगा, ए बी का वैल्यू यानी कि बी सी, इसको मान लेते सी है, बी सी और ए बी किसके फॉर्म में आएगा, टेन के फॉर्मूला में आएगा। किसके फॉर्मूला में आएगा, तो टेन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू क्या निकाल ले हम लोग, क्या होता है A B by B C के बराबर, क्या हो जाएगा ए बी बट्टे बी सी के बराबर। टेन सिक्सटी का मान क्या होगा, टेन सिक्सटी का वैल्यू क्या होता है अंडर रूट थ्री के बराबर, कितना हो जाएगा ए बी बट्टे बी सी का मान कितना है दस, तो A B is equal to कितना आ गया दस रूट तीन के बराबर। A B is equal to क्या आ गया दस रूट तीन के बराबर आ गया। कौन सा ऑप्शन दिख रहा है बाबू रे, ऑप्शन नंबर बी दिख रहा है हमको। चले नेक्स्ट क्वेश्चन चले, चलो next question, question number five. Next question क्या है, क्वेश्चन नंबर फाइव पढ़ो। एक क्वेश्चन दिया हुआ है, एक छड़ की लंबाई और उसकी छाया का अनुपात one by under root three है, तो सूरज का उन्नयन कोण ज्ञात करें। सेम क्वेश्चन दिख रहा है, एक छाया की लंबाई, एक छड़ की लंबाई और उसकी छाया का अनुपात, छड़ की लंबाई दिया हुआ है और उसकी छाया का अनुपात दिया हुआ है। ये मान लेते ये छड़ है, ए बी क्या है, एक छड़ है, ठीक है, इसका अनुपात दिया हुआ है वन, तो इसको मान लेते हैं वन एक्स और इसको मान लेते हैं हम लोग थ्री एक्स, क्योंकि उसकी लंबाई थी और इसकी छाया की लंबाई, यहाँ से यहाँ तक की लंबाई क्या दिया हुआ था अंडर रूट थ्री एक्स के बराबर। तब सूर्य का उन्नयन कोण पूछ रहा है क्या होगा, यानी सूर्य का उन्नयन कोण थीटा is equal to पूछ रहा है क्या होगा, कैसे निकालेंगे थीटा क्या होगा, तो यहाँ से देखो किसके फॉर्म में आएगा ए बी और बी सी, इसको मान लेते हैं सी है, ए बी और बी सी किसके फॉर्म में आता है, टेन थीटा के फॉर्म में आता है। तो टेन थीटा is equal to क्या लिख सकते हैं हम लोग, A B by B C क्या होगा, तो इसको लिखो tan theta is equal to कितना होगा, ए बी कितना है x by under root three x, x से एक्स कैंसिल हो जाएगा, वन बाई क्या आएगा अंडर रूट थ्री। देखो थीटा का मान किसमें आता है one by under root three, tan का कौन सा value one by under root three के बराबर आएगा, तो one by under root three कौन सा आता है टेन थर्टी डिग्री के बराबर। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, तो थीटा is equal to कितना आ गया थर्टी के बराबर, थीटा कितना आ गया थर्टी के बराबर। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चले, चले नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा आप लोग। चलिए question number seven, question number seven क्या है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, जब एक वृक्ष की ऊंचाई उसकी छाया से रूट तीन गुना होता है तो सूर्य का उन्नयन कोण क्या है। ये भी तो क्वेश्चन सेम दिख रहा है, वृक्ष की ऊंचाई उसकी छाया से रूट तीन गुना है। वृक्ष की ऊंचाई जो है, मान लेते हैं कि ये वृक्ष की ऊंचाई ए बी है और बी सी इसकी छाया बन रही है। एक वृक्ष की ऊंचाई उसकी छाया से रूट तीन गुना है, यानी वृक्ष की जो ऊंचाई है ये छाया से कितना है रूट तीन गुना। अगर ये एक्स मान ले तो ये कितना होगा अंडर रूट थ्री एक्स के बराबर। तब सूरज का उन्नयन कोण पूछ रहा है क्या होगा, ये वाला कोण पूछ रहा है क्या होगा, अभी तो बताएँ, इसको कर लो, कर सकते हो, कर सकते हो ना, तुम लोग भी कोशिश करो ना। चलो नीचे नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, कोशिश करो इसको बनाने का। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है, पाई बाई थ्री क्या है, सबसे फेवरेट क्वेश्चन है, ये पूछता है एग्जाम में। पाई बाई थ्री क्या है, पाई बाई टू क्या है, पाई क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, तो पाई बाई थ्री क्या होगा, एक अपरिमेय संख्या होगा। कैसी संख्या होगा, अपरिमेय संख्या होगा। ठीक है, कभी कभी पाई पूछ देगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चले हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, nine number, nine number question, यदि पी एक आभास संख्या है तो रूट पी क्या होगा, बताओ। पी एक आभास संख्या है तो रूट पी क्या होगा, पी बोल रहा है आभास संख्या, पी क्या है आभास संख्या। आभास संख्या किसको बोलते हैं, जिसका केवल दो फैक्टर हो, जिसका केवल दो फैक्टर हो। तो दो फैक्टर किसका, कौन कौन सा नंबर होता है, जैसे दो हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, ग्यारह हो गया, ये सब सारा क्या है आभास संख्या है। तो देखो अगर आभास संख्या पी है तो under root P, under root P यानी अंडर रूट टू निकालो या अंडर रूट थ्री निकालो, अंडर रूट फाइव निकालो, ये सब सारा कैसा संख्या होगा, एक अपरिमेय संख्या होगा। कैसा संख्या होगा, अपरिमेय संख्या होगा, होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर दस, भाज्य ए और भाजक बी के लिए ए बराबर बी क्यू प्लस आर के लिए कौन सा कथन सत्य है। ये तो क्वेश्चन पूछा है, बार बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन। ठीक है, चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन ए और बी, ए, ए और बी क्या बोल रहा है, भाज्य ए है और भाजक बी है। भाज्य जानता है ना, भाज्य बराबर क्या होता है, भाज्य बराबर होता है भाजक गुना भागफल, यानी ए भाज्य है बी भाजक है, तो यहाँ पे इसका क्या आएगा, भागफल आएगा, और यहाँ पे क्या आएगा, रिमाइंडर आएगा। यहाँ पे क्वोशेंट आएगा और यहाँ पे क्या आएगा, रिमाइंडर आएगा। भाज्य ए और भाजक बी के लिए ए बराबर बी क्यू प्लस आर के लिए कौन सा कथन सत्य होगा। देखो ए तो हमेशा बड़ा होगा, देखो अब यहाँ से बी और क्यू निकालो, या तो हो सकता है रिमाइंडर अगर जीरो आया होगा तो B into Q plus R जो होगा क्या होगा, या तो जीरो से छोटा होगा बी से, सॉरी बी से क्या होगा, छोटा होगा, तो बी से छोटा किसमें दिख रहा है, या बी के बराबर दिख रहा है। एक ऑप्शन ये दिख रहा है हमको, एक ऑप्शन ये भी है, ये दोनों तो क्या हो गया, कट जाएगा। ऑप्शन ये दिख रहा है एक, ठीक है। और देखो हो सकता है आर क्या हो, B Q plus R, B Q कितना हो सकता है, आर जो होगा जीरो के बराबर होगा, तो आर जीरो के बराबर किसमें दिख रहा है, या जीरो से छोटा होगा, सॉरी आर से क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा या जीरो के बराबर होगा। आर जो होगा जीरो से बड़ा होगा या जीरो के क्या हो गए, बराबर होगा। तो जीरो के बराबर और जीरो आर क्या दिख रहा है, जीरो के बराबर और जीरो से बड़ा, और बी क्या दिख रहा है, आर से बड़ा और क्या होगा, बी से छोटा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 क्या कह रहा है, यदि ए बी एक ऊर्ध्वाधर दीवार है जिसका बी भाग भूमि के संपर्क में है, ए सी सीढ़ी जिस जमीन से सी बिंदु पर टिकी है, यदि कोण ए सी बी, यदि कोण ए सी बी 45 डिग्री है, बी सी 5 मीटर है, तो सीढ़ी की लंबाई क्या होगी। देखो ए बी एक ऊर्ध्वाधर दीवार है, मान ले ए बी क्या है, एक ऊर्ध्वाधर दीवार है जिसका बी भाग क्या है, भूमि के संपर्क में, ये वाला भाग क्या है, भूमि के संपर्क में है। एसी सीढ़ी जमीन से सी बिंदु पर टिकी हुई है, एसी सीढ़ी जमीन से, यानी एसी ये है, सीढ़ी है, ठीक है, जमीन से किस पे है, सी बिंदु पर टिकी हुई है। यदि कोण एसीबी 45 डिग्री है, कोण एसीबी, ए सी बी दिया हुआ है कितना डिग्री, 45 डिग्री, कितना दिया हुआ है, 45 डिग्री के बराबर। एसीबी 45 डिग्री है और बीसी 5 मीटर है, बीसी कितना दिया हुआ है, 5 मीटर है, बीसी दिया हुआ है 5 मीटर है, ठीक है। तो सीढ़ी की लंबाई पूछ रही क्या होगी, इसका मान पूछ रहा है क्या होगा, सीढ़ी की लंबाई एसी पूछ रहा है क्या होगा, तो एसी किस में आएगा, देखो अगर ये 45 डिग्री दिया हुआ है तो बेस, बेस अपॉन हाइपोटेनस किस में आएगा, बेस अपॉन हाइपोटेनस किस में आता है, कॉस में, तो लगा दो कॉस का formula, cos 45 degree is equal to कितना हो जाएगा, पाँच बट्टे एच के बराबर, यानी एसी लिख सकते हैं हम लोग, पाँच बट्टे एसी लिख दो।
कॉस पैंतालीस का मान कितना होता है, one by under root two के बराबर। तो कितना हो जाएगा, पाँच बट्टे ए सी, ए सी बराबर कितना निकल के आ गया, ए सी बराबर आ गया पाँच अंडर रूट दो के बराबर। कितना निकल के आ गया, पाँच अंडर रूट दो। दिख रहा है कहीं पे, दिख रहा है ना ये वाला क्वेश्चन। सी नंबर क्या होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मजा आ रहा है, सेशन को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और डिटेल्स देखना हो तो आइए जुड़िए हमारे offline batch Sarvottam coaching institute, Sarvottam coaching institute Patna आठ लाख छः महेंद्रू पोस्ट ऑफिस के पास चल रही है। आइए जुड़िए, डिटेल्स यहाँ पे हर अलग अलग फैकल्टीज आपको नजर आएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है, देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, यदि एक मनुष्य किसी बिजली के खंभे के शिखर से देखता है कि धरातल के एक बिंदु का अवनमन कोण साठ डिग्री है, यदि खंभे के पास से बिंदु की दूरी पच्चीस मीटर है तो खंभे की ऊंचाई क्या होगी। एक मनुष्य है किसी बिजली के खंभे के शिखर से शिखर से देखता है, मान लेते ये बिजली का खंभा है, ये बिजली का क्या है, खंभा है, ये भी बिजली का खंभा है, ठीक है। शिखर से देखता है कि धरातल के एक बिंदु का अवनमन कोण, धरातल का कोई बिंदु है, मान लेते हैं कि यहाँ पे धरातल का कोई क्या है, बिंदु है, ये वाला बिंदु क्या है, धरातल का कोई बिंदु, इसको मान ले सी, ठीक है। अवनमन कोण साठ डिग्री दिया हुआ है, अवनमन कोण क्या होगा, ये वाला कोण कितना दिया हुआ है, साठ डिग्री, तो ये कोण भी कितना हो जाएगा, साठ डिग्री के बराबर, ठीक है। यदि खंभे के पाद से बिंदु की दूरी पच्चीस मीटर है, खंभे के पाद से, खंभे के पाद से क्या बोल रहा है, बिंदु की दूरी पच्चीस मीटर है, ये कितना दिया हुआ है, पच्चीस मीटर के बराबर दिया हुआ है। तो खंभे की ऊंचाई यानी ए बी पूछ रहा है क्या होगा, तो ए बी निकालो, अब लगा दो इसमें ए बी बट्टे बी ए सी, ए बी बट्टे ए सी किस में आएगा, तो ए बी बट्टे ए सी टेन लगा दो, tan sixty degree is equal to कितना होगा, ए बी बट्टे ए सी के बराबर। यहाँ पे क्या होगा, टेन सिक्सटी का मान कितना होता है, अंडर रूट थ्री बराबर ए बी कितना है, ए बी दिया हुआ है, निकालना ही है, ए बी बट्टे ए सी कितना दिया हुआ है, पच्चीस, तो ए बी बराबर कितना हो जाएगा, पच्चीस अंडर रूट थ्री के बराबर। पच्चीस अंडर रूट क्या होगा, थ्री के बराबर। कहाँ दिख रहा है, डी नंबर ऑप्शन में दिख रहा है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, बुझा रहा है ना, अरे बुझाता। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यदि एक दिए गए बिंदु जो केंद्र नहीं है किसी वृत्त के कितने व्यास गुजर सकते हैं। यदि एक दिए, एक दिए गए बिंदु जो केंद्र नहीं है, मान लेते कि तो किसी वृत्त से कितने व्यास गुजर सकते हैं। देखो मान लेते हैं कि एक वृत्त है, ठीक है, वृत्त होगा तो वो केंद्र होगा, होगा ना, वृत्त है तो वो क्या है, ये केंद्र मान लेते हैं, ठीक है। और बोल रहे हैं कि एक दिया गया कोई एक और बिंदु है, मान लेते हैं कि यहाँ पे एक बिंदु है, ठीक है, केंद्र जो केंद्र नहीं है, ठीक है, तो ये केंद्र नहीं है जो किसी वृत्त से कितने व्यास, तो किसी वृत्त के कितने व्यास गुजर सकते हैं। व्यास क्या होता है, सबसे बड़ी, यहां से देखो अगर गुजारेंगे तो क्या होगा, इस बिंदु से तो नहीं गुजरा, चलो मान लेते बिंदु इसी पे था, अच्छा चलो ठीक है, देखो ये इसका सेंटर था, मान लेते कि ये बिंदु यहाँ पे था, तो इसके क्या होंगे, इस बिंदु से कितने रेखा गुजर रही है, एक ही व्यास गुजर रहा है। कितना व्यास गुजर रहा है, एक ही तो व्यास गुजर रहा है। अगर ये सेंटर था, मैं मान लेते यहाँ पे बिंदु P था, ये बिंदु क्या था, P था, इससे कितने व्यास गुजर सकता है, तो कितने व्यास गुजर सकते हैं, केवल और केवल एक। और व्यास बनाओ, देखो इस पॉइंट से गिर गुजरेगा, ऐसे बना के देखो, नहीं ना गुजर रहा है, ऐसे बना के देखो नहीं गुजर रहा है ना, ऐसे बनाओ गुजरेगा नहीं ना गुजरेगा, कहाँ गुजर रहा है, नहीं गुजर रहा तो क्या होगा, एक ही, इससे क्या हो सकती है, व्यास गुजर सकती है। चलो next question, question number, question number fourteen, question number fourteen देखो, बहुपद x का पावर फाइव माइनस एक्स का पावर चार प्लस तीन के घात क्या है। घात तो बता चुके थे ना, सबसे बड़ा पावर दिखेगा वो क्या होगा, इसका घात हो जाएगा। तो घात क्या होगा, सबसे बड़ा पावर क्या है, पाँच, तो घात क्या हो जाएगा, पाँच के बराबर। क्या हो जाएगा, पाँच के बराबर। क्वेश्चन सा आसान था, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं, पंद्रह number question, two minus x square plus x cube में एक्स क्यूब का गुणांक क्या है, गुणांक यानी क्या पूछ रहा है, coefficient of x cube, coefficient of x cube, coefficient क्या होगा इसका, गुणांक क्या होगा इसका। तो एक्स क्यूब का गुणांक हम लोग कैसे निकालेंगे, तो एक्स क्यूब में देखो क्या नंबर मल्टीप्लाई किया हुआ है, वन मल्टीप्लाई किया हुआ है, तो इसका गुणांक क्या हो जाएगा, प्लस का वन। किस ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी दिख रहा है, ठीक है। मजा मजा आ रहा है। चलो क्वेश्चन अच्छा है, क्वेश्चन पूछने वाला है, छपेगा क्वेश्चन, यहीं से छपेगा, जाएगा कहाँ, नहीं छपेगा, कैसे नहीं छपेगा, छपेगा। चलो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन, किसी वृत्त की परिधि से कितने, किसी बिंदु से कितने व्यास खींचे जा सकते हैं, वृत्त की परिधि से। देखो एक वृत्त है, मान लेते क्या है, एक वृत्त है, किसी वृत्त की परिधि से, किसी वृत्त की परिधि के किसी बिंदु से, परिधि के किसी बिंदु से कितने व्यास खींचे जा सकते हैं। देखो यहां से क्या कितना व्यास खींचा जाएगा, यहां से कितना व्यास खींचा जाएगा, एक। अभी तो ये क्वेश्चन शायद किए हुए थे पीछे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, question number seventeen. Question number seventy क्या कह रहा है, किसी चाप द्वारा केंद्र पर आंतरिक कोण उसके द्वारा वृत्त के शेष भाग के किसी बिंदु पर आंतरिक कोण का होता है। किसी चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण, केंद्र पर अंतरित कोण, देखो एक मान लेते हैं कि वृत्त है, ठीक है, वो केंद्र वाला वृत्त मान लेते हैं एक, ठीक है, वो केंद्र वाला वृत्त है, केंद्र पर अंतरित कोण उसके द्वारा वृत्त के शेष भाग, शेष भाग के किसी बिंदु पर अंतरित कोण का होता है। देखो ये जो होता है किसी चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण, ये जो चाप है इसके द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण, ये कोण जो होगा बोला वृत्त का शेष भाग, शेष भाग क्या है, ये वाला, ये सब भाग क्या है, इस पे बना कोण कितना होता है, इसका शेष भाग पर किसी बिंदु पर अंतरित कोण का होता है कितना होता है, दो गुना के बराबर। कितना होता है, दो गुना के बराबर। किसके बराबर हो जाएगा, दो गुना के बराबर होता है। ठीक है, चलो ये तो थ्योरी है, थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन था, देखोगे ये सब पूछता है क्वेश्चन, ध्यान रखना इस क्वेश्चन सबको। अर्धवृत्त का कोण कितने अंशों का होता है, अर्धवृत्त का कोण कितने अंशों का होता है, तो ये पता होगा अर्धवृत्त का कोण कितने अंशों का होगा, 90 डिग्री के बराबर। अर्धवृत्त का कोण कितने अंशों का होता है, 90 डिग्री। और देखते हैं हम लोग अर्धवृत्त है ये, ये क्या है, अर्धवृत्त है। चांद देखा है ना, चांद तो देखता होगा तुम लोग। चलो अर्धवृत्त का कोण दिया हुआ है कि अर्धवृत्त का कोण कितने अंश का होता है, अर्धवृत्त का कोण कितने अंश का होगा, देखो इससे बनने वाला जो कोण होगा ये कितने डिग्री का होता है, 90 डिग्री का होता है। कितने डिग्री का होगा, 90 डिग्री का होगा। ये जो कोण बनेगा ये कितने डिग्री का होगा, 90 डिग्री का होता है। कितने डिग्री का होता है, 90 डिग्री का होता है। समझ में आ रहा है, आ रहा है। चलो next question, question number 19, question number 19 पे चलते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से कौन त्रिघाती बहुपद है? अच्छा 20 आ गया, चलो थोड़ा सा सीरियल नंबर गलती हो गया। ठीक है, 20 नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित में से बोल रहा है कौन सा त्रिघाती बहुपद है, कौन सा त्रिघाती बहुपद है जिसका घात तीन दिख रहा होगा, क्या होगा, त्रिघाती बहुपद। किसका घात तीन दिख रहा है बताओ, ऑप्शन बताओ, कमेंट करो, किसका घात तीन दिख रहा है, घात तीन, इसका घात दो है, इसका घात दो है, इसका घात क्या है, तीन है, इसका घात क्या है, दो है, ये तीन वाला घात क्या होगा, इसका त्रिघाती बहुपद हो जाएगा। ठीक है, चलो next question, next question twenty number, twenty one बोला है कि x बराबर वन पर बहुपद five x square minus three x plus seven का मान है। X बराबर वन, देखो x बराबर क्या दिया हुआ है, वन दिया हुआ है, बहुपद का मान पूछ रहा है क्या होगा, तो इसका मान निकालो, पाँच गुना वन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, वन का स्क्वायर कितना होगा, वन होगा, माइनस थ्री गुना वन प्लस सेवन कितना, सेवन कितना होगा, जोड़ो इसको, पाँच एकम पाँच माइनस तीन प्लस सात, बारह माइनस तीन कितना हो जाएगा, बारह माइनस तीन कितना बचेगा, नौ। किस ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी दिख रहा है। किस ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी दिख रहा है, दिख रहा है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, question number twenty one, twenty one question, ठीक है, ट्वेंटी वन क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस द्विघात बहुपद के शून्यकों का योगफल तीन एवं गुणनफल माइनस दस है। देखो क्वेश्चन तो कई बार करवा चुके हैं, करवा चुके हैं ना, बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किस द्विघात बहुपद के शून्यकों का योगफल तीन है। शून्यक क्या क्या होंगे? अल्फा और एक बीटा। तो शून्यकों का योगफल यानी अल्फा इंटू बीटा इक्वल कितना दिया हुआ है? थ्री। और शून्यकों का गुणनफल कितना है? माइनस दस है। तो अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या है? माइनस का दस है। तो द्विघात बहुपद हम लोग कैसे लिखते लिखते थे? बता चुके थे, x square minus alpha plus beta into x plus का क्या होगा? अल्फा बीटा। यहां से बिठाओ अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू, अल्फा प्लस बीटा क्या होगा? X square minus alpha plus beta के बदले क्या है? Three into x plus alpha into beta के बदले क्या है? अल्फा इंटू बीटा के बदले क्या दिख रहा है? माइनस दस। तो प्लस माइनस माइनस क्या हो जाएगा? दस। किस ऑप्शन में दिख रहा है? X square minus three x minus दस, x square minus three x minus दस किस ऑप्शन में है? दिख रहा है ना, ऑप्शन नंबर थ्री तो दिख रहा है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चले हम लोग। मजा आ रहा है? आएगा मजा, काहे नहीं आएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी टू, वह चतुर्भुज जिसका चारों शीर्ष वृत्त पर हो तो कहा जाता है। ये तो आसान क्वेश्चन है, थ्योरी बेस्ड बोले थे क्वेश्चन होगा, थ्योरी बेस्ड ही क्वेश्चन है। कुछ क्वेश्चन है, देखो ये एक वृत्त है, क्या है ये? वृत्त दिख रहा है, वृत्त कम अंडा दिख रहा है। वह चतुर्भुज जिसका चारों शीर्ष वृत्त पर हो, शीर्ष क्या हो? वृत्त पर हो। या देखो यहाँ पे एगो मान लेते शीर्ष है, एगो यहाँ पे शीर्ष है, एगो यहाँ पे शीर्ष है और एगो यहाँ पे शीर्ष है। इस चारों को मिलाओ, इस चारों को अगर मिलाओगे तो क्या कहलाता है? ये चक्रीय चतुर्भुज कहलाता है। क्या कहलाता है? साइक्लिक क्वाड्रेटल, यानी चक्रीय चतुर्भुज। किस ऑप्शन में दिख रहा है? बी नंबर ऑप्शन क्या होगा इसका? सही होगा। वृत्त के अंदर कोई क्या है? क्वाड्रेटल बना हुआ है, चतुर्भुज बना हुआ है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? चक्रीय चतुर्भुज बनते बोलते हैं, साइक्लिक क्वाड्रेटल बोला जाता है, इंग्लिश में साइक्लिक क्वाड्रेटल बोलते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन twenty three number, twenty three number question क्या कह रहा है? चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण के प्रत्येक युग्म का योग कितना, कितने अंशों का होता है? देखो चक्रीय अभी बताए थोड़ा, चक्रीय चतुर्भुज, चक्रीय चतुर्भुज अभी बताया ना, चक्रीय चतुर्भुज क्या होता है? ये वाला इसका क्या है? चक्रीय चतुर्भुज है, वृत्त के अंदर जो बना हुआ चक्रीय चतुर्भुज है। सम्मुख कोण के प्रत्येक युग्म का योग, यानी सम्मुख कोण ये और ये कोण, ये दोनों क्या होते हैं? सम्मुख कोण। इसके प्रत्येक युग्म का योग कितना होता है? तो इस दोनों का योग जो होगा एक सौ अस्सी के बराबर होगा। इस दोनों का योग किसके बराबर होगा? एक सौ अस्सी के बराबर होगा। ये दोनों कोणों का योग किसके बराबर हो जाएगा? एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा दिख रहा है? ऑप्शन नंबर ये दिख रहा है। ये सब थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछता है और यही क्वेश्चन गलती करके आता है बच्चा। गलती क्या करेगा? तीन सौ साठ मार के आ जाएगा, सभी कोणों का योग जोड़ के मार के आ जाएगा। ये नहीं करना है, सम्मुख कोणों का योग पूछा हुआ है। क्या पूछा हुआ है? सम्मुख कोणों का युग्म का योग क्या होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, एक वृत्त का क्षेत्रफल दो सौ सेंटीमीटर स्क्वायर है तो इसके अंदर खींचे गए वर्ग का क्षेत्रफल, वाह क्या क्वेश्चन है भाई। देखो एक वृत्त का क्षेत्रफल दिया हुआ है, एक वृत्त है, इसका क्षेत्रफल दिया हुआ है दो सौ सेंटीमीटर, इसका क्षेत्रफल कितना है? दो सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। इसके अंदर क्या खींचा गया? एक वर्ग खींचा गया। इसके अंदर क्या खींचा?
सॉरी 220 है, एक मिनट बाबू लोग, 220 सेंटीमीटर स्क्वायर है, ठीक है। यहां से देखो, यहां से बोल रहा है कि एक वर्ग है, ये वर्ग तो नहीं बन रहा है, यहां पे क्या है एक, चलो मान लो ये वर्ग है इसके अंदर, ठीक है, मान लेते हैं एक वर्ग है ए बी सी डी, ठीक है। 220 सेंटीमीटर इसके अंदर खींचे गए वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा, तो सबसे पहले इसकी त्रिज्या निकालो, इसकी त्रिज्या क्या होगी, इसकी त्रिज्या क्या होगी, आर निकालो। वर्ग का क्षेत्र, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, यानी 220 सेंटीमीटर स्क्वायर बराबर क्या लिख सकते हैं हम लोग, पाई आर स्क्वायर, पाई के बदले बाईस बट्टा सात इंटू आर स्क्वायर होगा। यहां से काटो, 22 से 10 बार में कट जाएगा, तो दस कितना हो जाएगा, आर बराबर अंडर रूट सत्तर के बराबर हो गया। देखो ये जो दिख रहा है आर, ये दो आर के बराबर इसका क्या होगा, डायमीटर व्यास होगा। तो यहां से टू आर निकाल लो, टू आर इक्वल कितना हो जाएगा, दो अंडर रूट सत्तर के बराबर। ये आ गया, आ गया ना। देखो जब ये एक वर्ग होगा तो यहाँ पे कौन सा कितना डिग्री का कोण बनेगा, 90 डिग्री का। और डी बी सी जो तुमको दिख रहा होगा, ये क्या दिख रहा होगा, एक समकोण त्रिभुज भी दिख रहा होगा, दिख रहा है ना। तो समकोण त्रिभुज में क्या होगा, कर्ण स्क्वायर बराबर क्या होता है, लंब स्क्वायर जोड़ा आधार स्क्वायर, और वर्ग के सभी भुजा क्या होंगे, बराबर होंगे। तो वर्ग के सभी भुजा को ए मान लेते हैं हम लोग, तो A into A square plus A square कितना हो जाएगा, A square plus A square बराबर ये कि, किसके बराबर, कर्ण के बराबर। तो कर्ण कितना है, दो रूट सत्तर का स्क्वायर। ये समझ में आया, A square plus A square कर्ण लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर बराबर कर्ण स्क्वायर। कर्ण दिया हुआ था आर बराबर कितना दिया हुआ था, आर बराबर दिया हुआ था टू रूट सत्तर, रूट सत्तर था, तो टू आर बराबर कितना हो जाएगा, टू आर बराबर होगा दो रूट सत्तर के बराबर होगा। दो आर किसके बराबर आ गया, दो रूट सत्तर के बराबर आ गया। तो यही तो है इसका कर्ण। तो कर्ण स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, लंब स्क्वायर जोड़ा आधार स्क्वायर। इसको लिखो तो टू ए स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, दो रूट सत्तर, चार गुना सत्तर, दो से काट दो दो बार में, तो सत्तर दुना कितना हो गया, ए स्क्वायर बराबर कितना हो गया, एक सौ चालीस के बराबर। पूछ क्या रहा था बाबू रे, पूछ रहा था वर्ग का क्षेत्रफल। तो वर्ग का क्षेत्रफल ए स्क्वायर ही तो होता है, और ए स्क्वायर ही तक का तो मान आया है, कितना आया है, स्क्वायर का मान कितना आया, एक सौ चालीस, दिख रहा है ना, ऑप्शन नंबर बी तो दिख रहा है, काहे नहीं दिखेगा। चलो क्वेश्चन जो बनेगा तो दिखेगा, नहीं बनेगा नहीं दिखेगा। चलो क्वेश्चन नंबर 25 की ओर चलते हैं हम लोग। आर त्रिज्या वाले वृत्त में थीटा कोण वाले त्रिज्यखंड के संगत चाप की लंबाई होगी, संगत चाप की लंबाई आर त्रिज्या वाले वृत्त में देखो एक वृत्त है, ठीक है, इसमें आर त्रिज्या है, ठीक है, इसकी त्रिज्या कितनी है, आर है। थीटा कोण बनाने वाले त्रिज्यखंड के चाप की लंबाई, देखो ऐसे बना लो, इससे सुविधा होगा। देखो ये क्या है, इसका केंद्र है, बोले कि आर थीटा कौन बना रहा है, यहाँ से क्या बन रहा है, एंगल कितना बन रहा है, थीटा। आर इसकी क्या है, त्रिज्या दिया हुआ है। संगत चाप की लंबाई क्या होती है, ये तो पता है, फॉर्मूले है। चाप की लंबाई बराबर क्या होता है, चाप की लंबाई बराबर बोलो क्या होगा, टू पाई आर थीटा बट्टा तीन सौ साठ डिग्री के बराबर, ठीक है। टू पाई आर थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री किसके बराबर, किसमें दिख रहा है, बी नंबर ऑप्शन क्या होगा इसका, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, चलो आ गया, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन 26 नंबर क्वेश्चन, द्विघात बहुपद two x square plus five x minus twelve के शून्य, शून्य ज्ञात करो यहाँ से, शून्य तो कई बार बता चुके हैं, यहाँ पे है two x square plus five x minus का ट्वेल्व, तो यहाँ से निकालो बारह और दो का मल्टीपल कितना होगा चौबीस, तो इसको निकालो तो कितना हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर प्लस का आठ और तीन का मल्टीपल चौबीस और आठ में से तीन घटाएंगे तो पाँच आएगा, आठ एक्स माइनस का थ्री एक्स माइनस का बारह होगा, बराबर क्या होगा शून्य के लिए जीरो, कर लो जीरो, यहाँ से निकालो टू निकल जाएगा, एक्स निकल जाएगा, क्या बचेगा इसमें, बचेगा x plus four minus three निकालो कितना बचेगा x plus four, minus common आ गया था, is equal to zero, x plus four फिर से क्या होगा बाहर निकलेगा, कॉमन आ जाएगा, क्या बचेगा टू एक्स माइनस थ्री बराबर कितना होगा जीरो। इस दोनों टर्म से कोई एक टर्म अगर जीरो रहा होगा तभी मान क्या होगा जीरो के बराबर होगा। तो यहाँ से निकालो x plus four is equal to zero, x is equal to कितना होगा minus four and x minus three is equal to zero, x is equal to कितना होगा तीन के बराबर। तो क्या पूछ रहा था इसमें, शून्य ज्ञात करें, द्विघात शून्य माइनस चार और तीन किसमें दिख रहा है, माइनस चार और तीन, सॉरी एक टू एक्स था यहाँ पे ना, तो यहाँ पे हो जाएगा तीन बट्टे दो के बराबर। तो माइनस चार और तीन बट्टे दो किस ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी क्या होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। सही है, सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, समझ में आ रहा है ना, समझ में आ रहा है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, ट्वेंटी सेवन नेक्स्ट क्वेश्चन, समीकरण फोर माइनस थ्री एक्स का दो चर वाले समीकरण का रूप है, four x minus three x, four minus three x का दो चर वाले समीकरण का रूप है। इसको देखो दो चर वाला समीकरण कैसे लिखेंगे हम लोग, अगर इसको लिखा जाए four minus three x is equal to zero, इसको सीधा करके लिखो minus three x plus zero into y लिख सकते हैं क्या, लिख सकते हैं, क्यों नहीं लिख सकते, माइनस प्लस का कितना हो जाएगा फोर इज इक्वल टू क्या लिख सकते हैं जीरो लिख सकते हैं। ऐसा वाला कहीं ऑप्शन दिख रहा है आपको, दिख रहा है ना, minus three x plus zero into y plus four, option number A क्या होगा इसका, सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, यही सब क्वेश्चन पूछता है, कोई बहुत बड़ी बवंडर क्वेश्चन नहीं आती है, क्वेश्चन यही आएगा, ठीक है, जिसमें आप लोग गलती करके चलाएगा। तो इसको रिवीजन करके जाइएगा तो बेस्ट रहेगा, ताकि आप गलती से बच सकते हैं। गलती से बचना ही सक्सेस की क्या है, सबसे बड़ी कहानी है। गलती करिए लेकिन गलती से बचने की कोशिश करिए, ठीक है। गलती एक बार हो जाती है उसको सुधार करिए और आगे बढ़ते रहिए, पीछे मुड़ के मत देखना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन 28 नंबर हम लोग चलते हैं। 28 नंबर क्वेश्चन क्या है, two x plus three y बराबर ग्यारह और two x minus four y बराबर माइनस चौबीस का हल क्या होगा। ये सब तो आसानी से आता होगा तुम लोग को, इतना पढ़ा दिए ना, हीमोग्लोबिन बना चुके हैं इस सबको हम लोग। थ्री एक्स बराबर कितना है ग्यारह, two x minus four y is equal to कितना दिया हुआ है, माइनस का ट्वेंटी फोर दिया हुआ है, दिया हुआ है माइनस का कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी फोर है। ठीक है, यहाँ से सोल्व करो, अगर इसके नीचे का साइन चेंज करोगे तो ये कट जाएगा, यहाँ भी साइन चेंज कर लो, यहाँ भी क्या कर लो, साइन चेंज कर सकते हो, कर सकते हो। यहाँ से निकालो, फोर प्लस थ्री कितना हो जाएगा, सेवन वाई बराबर चौबीस प्लस ग्यारह कितना हो जाएगा, पैंतीस के बराबर। तो वाई बराबर कितना हो गया, पाँच, वाई बराबर कितना आ गया, पाँच। वाई जब पाँच आ गया तो वाई देखो किस ऑप्शन में पाँच है, एक ही ऑप्शन है वाई बराबर पाँच। यहाँ से एक्स का वैल्यू निकालो, निकाल सकते हो आप लोग, एक्स का वैल्यू रख दो किसी एक समीकरण में, या तो समीकरण एक मान लो, इसको समीकरण दो मान लो, किसी समीकरण में वाई का मान उठा कर रख दो, क्या होगा, एक्स का मान निकल के आ जाएगा। क्या होगा, एक्स का मान निकल के आ जाएगा। तो एक्स बराबर यही आएगा, क्योंकि एक ही ऑप्शन में हमको पाँच दिख रहा था, इसलिए ऑप्शन क्या होगा, डी नंबर इसका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और डिटेल्स में सीखना हो, इससे भी अच्छा अच्छा क्वेश्चन सीखना हो तो जुड़िए कहाँ, जुड़िए महेंद्रू पोस्ट ऑफिस के पास Sarvottam Coaching Institute में। डिटेल्स के लिए यहाँ पे अलग अलग फैकल्टी आपको नजर आएंगे और अच्छे अच्छे टीचर यहाँ पे क्या है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं, तीस number question, four x plus k y बराबर छः, two x minus four y बराबर तीन के अनगिनत हल होंगे। अनगिनत हल के लिए क्या पता है आपको, कुछ पता है? अनगिनत हल के लिए क्या होता है, ए वन बट्टा ए टू बराबर बी वन बट्टा बी टू बराबर सी वन बट्टा सी टू, ये क्या होगा, अनगिनत हल होगा ना। तो ए वन बट्टा ए टू, ए वन कितना है, चार है, और बी वन, ए वन चार था, बी वन कितना है, टू है, बी वन कितना है, sorry A one A two कितना है, टू है, बराबर बी वन कितना है, बी वन है के, और बी टू कितना है, माइनस का four is equal to C one कितना है, सिक्स, और सी टू कितना है, थ्री होगा। यहाँ से निकालो, किसी एक को बराबर करो, या तो इसको बराबर कर लो या इसको बराबर कर लो, किसी को कर सकते हो। तो k by four is equal to six by three कितना होगा, तो यहाँ के काट दो कितना हो जाएगा, टू के बराबर होगा। यहाँ भी काट दो टू के बराबर आता आता ना। तो के इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, के इज इक्वल टू कितना हो, के बाई माइनस फोर था, तो के इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, के इज इक्वल टू आ जाएगा आपका फोर टू जा माइनस एट के बराबर। के कितना आ गया? माइनस एट के बराबर। किस ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर बी क्या होगा इसका? करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं फटाफट। तीस नंबर क्वेश्चन, तीस नंबर क्वेश्चन है, बारह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के एक चाप की लंबाई दस पाई सेंटीमीटर, तो इस चाप के कोण की माप डिग्री में कितना होगी? वृत्त बारह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले, देखो एक वृत्त है, इसकी त्रिज्या कितना है? बारह सेंटीमीटर है, ठीक है, कितना सेंटीमीटर है? बारह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के एक चाप की लंबाई दस सेंटीमीटर है। देखो यहाँ से बारह सेंटीमीटर त्रिज्या है और यहाँ से एक चाप होगा, इसकी लंबाई कितना दिया हुआ है? दस पाई के बराबर। कितना दिया हुआ है? दस पाई के बराबर। ये त्रिज्या है बारह सेंटीमीटर, त्रिज्या कितना है? बारह सेंटीमीटर। तो इसकी चाप की, चाप के कोण की माप, यानी ये पूछ रहा है क्या होगा, थीटा is equal to पूछ रहा है क्या होगा। तो चाप की लंबाई बराबर अभी पढ़े हम लोग, चाप की लंबाई कितना होता है? चाप की लंबाई बराबर क्या होगा? टू पाई आर थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री के बराबर, या पाई आर थीटा बटा एक सौ अस्सी लिखिए, वो भी सही होगा, ठीक है। टू से काट दीजिए, एक सौ अस्सी बार में कट जाता है, ठीक है। तो पाई आर थीटा कितना बचा? पाई, और चाप की लंबाई कितना दिया हुआ है? दस पाई के बराबर। तो यहाँ पे लिख लो दस पाई बराबर कितना हो जाएगा? Pi r, pi into r के बदले क्या है? बाहर बारह इंटू थीटा कितना है? थीटा होगा बाई एक सौ अस्सी डिग्री। पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, कटेगा, देखो ये कट रहा है, बारह से कटेगा, बारह कम बारह, बारह पंचे साठ, तो कितना होगा थीटा इज इक्वल टू पंद्रह गुना दस कितना हो जाएगा? डेढ़ सौ डिग्री के बराबर क्या होगा इसका आंसर होगा। डेढ़ सौ डिग्री के बराबर क्या होगा इसका आंसर होगा। दिख रहा है डेढ़ सौ डिग्री है तो ए नंबर ऑप्शन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चले, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे क्या कह रहा है, एक तार को अट्ठाईस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के रूप में मोड़ दिया जाता है, तब यह पुनः एक वर्ग के रूप में मोड़ा जाता है, तो वर्ग की भुजा क्या है? एक तार को क्या किया जाता है, अट्ठाईस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के रूप में मोड़ दिया जाता है। देखो एक तार को क्या कर दिया गया, एक वृत्त के रूप में मोड़ दिया गया, इसकी त्रिज्या कितनी है? अट्ठाईस सेंटीमीटर। त्रिज्या कितना दिया हुआ है? अट्ठाईस सेंटीमीटर है। वृत्त के रूप में मोड़ दिया जाता है, तब यदि यह एक पुनः वर्ग के रूप में मोड़ा जाता है, फिर इसको क्या कर रहा है, एक वर्ग बना दे रहा है, ठीक है। वर्ग बना दे, कुछ भी बना दे, इसका परिमाप क्या होगा? हमेशा सामान्य होगा। तार को कितनों मोड़ो, तार को बना घुमा के क्या कर दो, आदमी बना दो, तार को घुमा को घुमा के क्या करो, ये डिजिटल बोर्ड बना दो, तो क्या होगा, उसका परिमाप हमेशा क्या होगा, वही रहेगा, घटेगा बढ़ेगा तार नहीं, बढ़ेगा घटेगा नहीं, बढ़ेगा घटेगा, तो इसका परिमाप क्या होगा, बराबर होगा। तो परिमाप दोनों का क्या कर दो, बराबर कर दो। परिधि बराबर क्या हो गया, परिमाप, यानी दोनों का परिधि, इसका परिमाप परिधि कहलाता है, परिधि बराबर क्या हो गया, परिधि, यानी कि इसका भी परिधि बराबर क्या हो गया, परिधि हो गया, ठीक है। तो यहां से निकालो, तो जोड़ दिया जाता वर्ग की भुजा पूछ रहे, इसकी भुजा क्या होगी, ए मान लेते इसकी भुजा है, ठीक है, ए बराबर क्या है, इसकी भुजा है, ठीक है। चलो तो हम लोग यहां से पहले निकालो, परिमाप इसका निकालो तो परिमाप कितना होगा, टू पाई आर, यही क्या होगा इसके भुजा के बराबर, परिमाप के बराबर चार गुने ए होगा। इसकी भुजा यानी ए पूछ रहा है क्या होगा, तो यहाँ से निकाल दो, क्या होगा टू पाई आर निकालो तो दो गुना बाईस बट्टा सात गुना अट्ठाईस होगा, बराबर चार गुने ए के बराबर। क्या क्या कट रहा है बाबू रे, चा-, सात चार से कट रहा है, सात से सात चौक अट्ठाईस, चार से चार को कैंसिल कर दिए, ए बराबर कितना आ गया बाईस गुना दो कितना हो जाएगा चौवालीस सेंटीमीटर। इतना आसान क्वेश्चन, इतना आसान क्वेश्चन आता है एग्जाम में। देखो इतना आसान क्वेश्चन, पूछा हुआ सारा क्वेश्चन है बाबू रे, पूछा हुआ क्वेश्चन हम लोग दे रहे हैं, यही क्वेश्चन आता है, पैटर्न थोड़ा सा चेंज करके दिए हुए, इसलिए क्या होगा क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा है। चलो थर्टी वन क्वेश्चन के बाद थर्टी टू नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, आर त्रिज्या वाले एक वृत्त के केंद्र, वृत्त के द्वित्रिज्या जिसका कोण थीटा है, इसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो इसका क्षेत्रफल हम लोग देखते हैं, वृत्त के द्वित्रिज, त्रिज, द्वित्रिज जिसका कोण थीटा है, इसका क्षेत्रफल क्या होगा। थी क्षेत्रफल क्या होता है, क्षेत्रफल बराबर हम लोग देखे थे पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन, तीन सौ साठ डिग्री। देखो टू पाई आर थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री क्या होता है, इसका क्षेत्रफल होता है। देखो यहाँ से देखोगे पाई आर स्क्वायर थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री, इसमें ऑप्शन में नहीं दिख रहा है, लेकिन ऑप्शन नंबर हमको इसको अगर तोड़ोगे थीटा बटा सात सौ बीस गुना क्या लिखोगे two pi R R square है ना, आर इसका बड़ा त्रिज्या था, यहाँ पे आर मान लो बड़ा है, ठीक है। तो देखो इसमें क्या करोगे, अगर दो से इसको काटोगे तो दो से कितना बार में कट जाएगा तीन सौ साठ पर कट जाएगा, तो इसमें क्या बचेगा पाई आर स्क्वायर थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री, इसका क्या होगा आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन इसको देखना पड़ेगा, इसमें डायरेक्ट ऑप्शन नहीं दिया हुआ, लेकिन ये क्या है इसका ऑप्शन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा डी इसका सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चले हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty three number. Thirty three number question क्या कह रहा है, यदि समीकरण x माइनस टू वाई बराबर तीन तथा थ्री एक्स प्लस के वाई बराबर एक का एक अद्वितीय हल हो तो अद्वितीय हल के लिए क्या पढ़ा था, ए वन बट्टे ए टू बराबर नोट क्या होता है, बी वन बट्टे बी टू बराबर नोट क्या होगा, सी वन बट्टे सी टू, यही ना होता है। एक्स माइनस टू वाई बोल रहा है, एक्स माइनस टू वाई बराबर थ्री तथा three x minus three x plus k y बराबर एक का एक अद्वितीय हल है तो के का मान क्या होगा। यहाँ से निकालो, ए वन कितना है वन, ए टू कितना है तीन, is equal to note B one कितना है, बी वन देवा माइनस टू और बी टू कितना है के बराबर नोट कितना हो जाएगा वन बाई थ्री के बराबर। इसमें से किसी एक को बराबर नहीं करो, एक्स इसके क्या हो जाए k is equal to note three two जा माइनस सिक्स, तो k is equal to note minus six किसमें आ जा रहा है, दोनों को सोल्व करोगे यही आंसर आएगा, दिख रहा है कहीं पे, बी नंबर ऑप्शन क्या होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चले हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग thirty four number. Thirty four number question क्या कह रहा है, थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन कह रहा है समीकरण टू एक्स बराबर माइनस पाँच वाई में ए बी और सी का मान क्या होगा। देखो यहाँ से लिख, लिख सकते हो टू एक्स प्लस पाँच वाई बराबर क्या होगा, जीरो। ए बी सी लिखो, ए बराबर कितना है, दो है, बी बराबर कितना है, पाँच है, और सी बराबर कितना है, जीरो है। ये सी है, ये बी है और ये ये है। तो दो पाँच और जीरो किसमें दिख रहा है, दो पाँच और जीरो। ए का मान दो, बी का मान पाँच और सी का मान जीरो। क्या होगा इसका, सी नंबर सही आंसर हो जाएगा। आसान सा क्वेश्चन था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं thirty five number. Thirty five number question क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन विकल्प सत्य है। y बराबर थ्री एक्स प्लस पाँच का क्या होगा, कौन सा विकल्प सत्य है। देखो एक अद्वितीय हल है, केवल दो हल है, अपरिमित रूप से अनेक हल है, इनमें से कोई नहीं। Y बराबर दिया हुआ है, y बराबर क्या दिया हुआ है, थ्री एक्स प्लस पाँच के बराबर। देखो अगर यहाँ से y का मान रखोगे, y का मान अगर जीरो रखो तो जीरो बराबर कितना आ गया, थ्री एक्स प्लस पाँच। तो ये कितना हो जाएगा, थ्री एक्स बराबर माइनस पाँच के बराबर होगा। तो यहाँ से लिख सकते हैं हम लोग क्या, या माइनस थ्री एक्स बराबर, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, माइनस पाँच बट्टे तीन, एक माइनस पाँच बट्टे तीन आया। अगर x का मान जीरो रख के देखो, x का मान जीरो रखो तो y बराबर कितना आ जाएगा, पाँच के बराबर। देखो अगर x का मान कुछ भी रखो तो क्या होगा, x और y का मान हमेशा वेरीज करेगा, यानी हमेशा क्या होगा, बदलता रहेगा। तो इसके कई हल, सारे हल हो सकते हैं, कई सारे हल हो सकते हैं। इसमें क्या होगा, अपरिमित रूप से क्या हो जाएंगे, अनेक हल हो जाएगा, हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, ये एक पहिए का व्यास चालीस सेंटीमीटर है, एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर की दूरी तय करने में इसे कितने चक्कर लगाने पड़ेंगे। चक्कर लगाते रहो बाबू, चक्कर लगाना। एक पहिए का व्यास चालीस सेंटीमीटर है, एक पहिया है, ये क्या है, मेरा पहिया है। पहिया कितना दिया हुआ है, इसका व्यास चालीस सेंटीमीटर है। व्यास यानी कि ये चालीस है तो ये कितना होगा त्रिज्या इसका, बीस सेंटीमीटर। कितना होगा, बीस सेंटीमीटर। एक सौ छिहत्तर मीटर की दूरी तय करने में इसे कितने चक्कर लगाने पड़ेंगे। चक्कर लगाओगे तो क्या लग लिखा लेगा इसका, परिधि लिखा लोगे ना, तो परिधि बराबर क्या होता है, परिधि बराबर होता है टू पाई आर. तो दो गुना बाईस बट्टा सात गुना आर कितना है, बीस सेंटीमीटर के बराबर। तो कितना हो गया, चौवालीस गुना अठासी, आठ सौ अस्सी बट्टे सात सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, एक चीज़ यहाँ पे देख ध्यान देना, सॉरी स्क्वायर कहाँ से, परिधि था ना, तो टू पाई और, और इतना देखो यहाँ से व्यास बराबर दिया हुआ है इतना सेंटीमीटर में है, और यहाँ पे क्या दिया हुआ है, मीटर में। तो इसको भी सेंटीमीटर में कर लो, तो इसको सेंटीमीटर में करो कितना होगा, एक मीटर सौ सेंटीमीटर, तो सौ छिहत्तर मीटर कितना हो जाएगा, इतना सेंटीमीटर के बराबर होगा। देखो अब चक्कर लगाना, तो चक्कर कैसे निकालते हैं हम लोग, चक्कर भाग दे दो, कितना है, इतना दूरी तय किया है तो एक चक्कर में इतना है तो पूरा चक्कर कितना लगाया होगा, तो इसका पूरा चक्कर हो जाएगा एक सात छः डबल जीरो सेंटीमीटर बट्टे कितना हो जाएगा आठ सौ अस्सी बट्टे सात, ऊपर क्या चल जाएगा सात। ये कितना हो जाएगा सेंटीमीटर, यहाँ भी था सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कैंसिल आउट कर दो, जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, और क्या बचा, बचा ग्यारह अठे अठासी, ग्यारह से कटेगा ग्यारह ग्यारह छः छियासठ, जीरो कट गया। आठ से कटेगा दो बार में, बीस बार में कटेगा तो बीस सत्ते के कितना होता है, एक सौ चालीस चक्कर लगाओगे, एक सौ चालीस क्या लगाओगे, चक्कर लगाओगे, चक्कर न मत लगाना, ठीक है, एक सौ चालीस चक्कर लगाना, ठीक है। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, एक बेलन और एक शंकु के आधार समान है, यदि उसकी ऊंचाई भी समान है तो उसके आयतनों का अनुपात क्या होगा। बेलन का और शंकु का आधार समान है, आर बराबर आर है, आर बराबर क्या है, आर है, और एच बराबर क्या है, एच है, तो आयतनों का अनुपात क्या होगा बताओ तुम लोग, इससे आसान क्वेश्चन आएगा। आयतन का अनुपात क्या होता है, बेलन का आयतन क्या होता है बोलो, पाई आर स्क्वायर एच, और शंकु का आयतन क्या होता है, वन बटा three pi R square H. दोनों में तो आर सेम ही था, ये दोनों क्या होगा, कट जाएगा, पाई तो रहेगा ना, पाई से पाई भी कट जाएगा, पाई से क्या करो, कैंसिल आउट करो, तो कितना हो गया वन बट्टे वन बट्टे थ्री, ये कितना हो जाएगा थ्री अनुपात एक के बराबर। दिख रहा है कहीं पे थ्री अनुपात एक, ये क्या होगा इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, स्क्रीनशॉट ले लेना तुम लोग, बोलने से पहले तुम लोग स्क्रीनशॉट ले लेना। एक शंकु की ऊंचाई एच है और आधार की त्रिज्या आर है, तो इसका आयतन अभी तो बताया है, शंकु के आधार का आयतन कितना होता है one by three pi R square H के बराबर, one by three pi R square कर दीजिए, one by three pi R square, pi R square H के बराबर, ठीक है। ये क्या होगा इसका आंसर हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन युग्म समीकरण एक्स माइनस टू वाई बराबर चार का हल है, इसमें बताओ, बताओ एक्स माइनस टू वाई बराबर चार। देखो इसमें क्या करोगे, एक्स का मान रख के देखो, एक्स माइनस टू वाई बराबर चार है, यहाँ पे x का मान और y का मान रख के देखो कौन सेटिस्फाइड कर रहा है इसको। x का मान रखो जीरो, तो जीरो माइनस चार, तो माइनस चार बराबर चार होगा नहीं, ये कट गया। इसमें रखो x बराबर दो, तो दो माइनस जीरो ये भी नहीं होगा, ठीक है। x बराबर रखो चार, x बराबर चार रखो तो चार माइनस दो गुना जीरो, जीरो आ जाएगा बराबर चार, चार बराबर कितना आ गया चार। किस ऑप्शन में है चार बराबर, या किस ऑप्शन से आया है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी क्या होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चले, नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी नंबर। धीरे धीरे हम लोग बढ़ रहे हैं आसान से सवाल को करते हुए, ठीक है। द्विघात समीकरण A X square plus B X plus C बराबर जीरो के मूल वास्तविक और असमान होंगे, जबकि वास्तविक और असमान कब होता है, उस दिन भी तो बताए हुए थे। डी जब क्या हो जीरो से बड़ा हो तो इसका क्या होगा, वास्तविक एवं असमान होंगे, ठीक है। अगर डी जीरो के बराबर आ जाए तो क्या हो जाएगा, मूल, मूल वास्तविक होगा लेकिन समान होगा। मूल तो वास्तविक होंगे लेकिन क्या होंगे, समान होंगे। वास्तविक एवं क्या होंगे, समान होंगे।
ठीक है। और देखो डी जब क्या हो जाए, जीरो से छोटा हो जाए, तो इसका मूल क्या होगा, वास्तविक नहीं होगा। मूल क्या होगा, वास्तविक नहीं होगा, वास्तविक नहीं होगा। इसको याद रखना है, कभी कभी यही पूछ देता है, ठीक है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 41, क्वेश्चन नंबर 41 पे। 41 क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से चार माइनस एक बटा टू एक्स स्क्वायर का शून्य कौन है। देखो कौन सा दिया हुआ है, चार माइनस एक बटा टू एक्स स्क्वायर का शून्य कौन है, बराबर बराबर कितना कर लो, जीरो। इसको ले जाओ इधर तो चार बराबर कितना हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर के बराबर। तो टू एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ गया, चार के बराबर। एक्स बराबर कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो गया, चार बट्टे दो के बराबर। ये कितना हो जाएगा, दो बार में कट जाएगा, एक्स बराबर कितना आ गया, अंडर रूट टू के बराबर है, नहीं दिख रहा है। चार minus one by two x square बराबर जीरो, चार बराबर हो गया, ये तो गलती किया ना, यहाँ पे गलती की ना, इसको लिखो सही से। चलो फिर से देखते हैं हम लोग, चार माइनस चार बराबर कितना हो जाएगा, one by two x square के बराबर ना, ये इधर चल जाएगा तो one by two x square, इसको करो तो आठ एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ गया, वन एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ गया, वन बाई एट, ठीक है। अगर इसको सोल्व करोगे तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, under root one by eight के बराबर। एक्स बराबर कितना आ गया, टू अंडर रूट टू, तो वन बाई कितना हो जाएगा, टू अंडर रूट टू के बराबर होगा, one by two under root two. इसको रैशनलाइज कर लो, under root two by under root two से, तो कितना हो जाएगा, under root two by two two जा four, under root two by two two जा फोर, आ रहा है कहीं पे, नहीं आ रहा है, आठ x square is equal to one x one by आठ, वन बाई आठ, ठीक है। X is equal to one by two under root two into under root two by two under root two five. इसमें देख लग रहा है कहीं पे ऑप्शन में क्या है, थोड़ा सा मिस्टेक हो चुका होगा, देख लीजिएगा इस क्वेश्चन को एक बार आप लोग। तो ऑप्शन में थोड़ा सा क्या हो गया मिस्टेक, लेकिन आंसर यही होगा, ठीक है। ऑप्शन थोड़ा सा मिस्टेक हो गया होगा, ठीक है, यानी तो देख लेंगे हम लोग कहाँ गलती हो रहा है, देखिएगा आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आसान सा क्वेश्चन ही था। क्वेश्चन नंबर 42, यदि किसी घन के विकर्ण की लंबाई छः रूट तीन सेंटीमीटर तो इसके संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है। विकर्ण दिया हुआ है, घन का विकर्ण दिया हुआ है और विकर्ण कितना है, छः सेंटीमीटर। विकर्ण बराबर क्या होता है, अंडर रूट थ्री है भुजा, अंडर रूट तीन गुने भुजा बराबर कितना दिया हुआ है, छः रूट तीन। घन का विकर्ण है तो यहाँ से रूट तीन रूट तीन क्या होगा, ए बराबर कितना आ गया, छः के बराबर। तो इसका संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल निकाल दो, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, सिक्स एल स्क्वायर यानी six A square, six into A square को क्या लिख सकते हैं हम लोग, सिक्स इंटू थर्टी सिक्स। तो सिक्स इंटू थर्टी सिक्स कितना होता है, छः का क्यूब दो सौ सोलह के बराबर होता है। छः का क्यूब किस कितना के बराबर होगा, दो सौ सोलह के बराबर होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 43 पे बढ़ते हैं धीरे धीरे। क्वेश्चन नंबर 44 है, यदि किसी गोले की त्रिज्या तीन गुनी हो जाए तो इसका आयतन हो जाएगा। गोले की त्रिज्या देखो, पहले गोले की त्रिज्या एक्स था, अब गोले की त्रिज्या कितना हो गया, थ्री एक्स हो गया। गोले की त्रिज्या पहले एक्स था, अब कितना हो गया, थ्री एक्स। इसका आयतन क्या हो जाएगा, तो पहले आयतन क्या था, पहले आयतन था वन बाई, गोले का आयतन क्या होता है, चार बट्टा तीन पाई आर क्यूब, ठीक है। तो इसमें देखो पहले आयतन था चार बटा तीन, तो इसमें लिखा लो चार बट्टा तीन पाई इंटू आर क्यूब कितना हो जाएगा, एक्स का क्यूब होगा। और अब देखो अब गोले का आयतन कितना हो गया, न्यू गोले का आयतन ये हो जाएगा न्यू, और ये था ओल्ड का, तो चार बट्टा तीन पाई आर क्यूब. इसमें ऐसा करो ना, इसका अनुपात निकालो तो बेटर हो जाएगा, सत्ताईस गुना इसका अनुपात निकल के आ जाएगा, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस। देखो चार बट्टा तीन पाई आर क्यूब, ठीक है, तो इसमें आर पहले था, आर वन का क्यूब कर लीजिए बट्टे, और दूसरे का कितना है चार बट्टा चार बट्टा तीन पाई are to का क्यूब, यानी are to का क्यूब के बराबर। यहाँ से ये दोनों कट जाएगा तो क्या बचेगा, आर का आर वन का क्यूब कितना होगा, तीन का क्यूब, सॉरी एक्स का क्यूब एक्स हो जाएगा इंटू आर थ्री, यानी थ्री एक्स का क्यूब कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन एक्स के बराबर, क्यूब के बराबर, ट्वेंटी सेवन एक्स क्यूब के बराबर हो जाएगा। देखो यहाँ से ट्वेंटी सेवन एक्स क्यूब हो गया, तो यहाँ से क्या होगा, ये पहले था वन और ये कितना हो गया थ्री का क्यूब, यानी कितना गुना बढ़ गया, सॉरी ये एक्स क्यूब ना होता आर क्यूब, कितना गुना बढ़ गया, तो सत्ताईस गुना क्या हो गया इसका, पहले एक था अब कितना हो गया सत्ताईस हो गया, एक से सत्ताईस हो गया तो कितना हो गया, कितना गुना बढ़ गया, तो सत्ताईस गुना इसका क्या होगा, आयतन हो जाएगा। कितना गुना हो जाएगा इसका, सत्ताईस गुना इसका आयतन हो जाएगा, ठीक है। इसको रेशियो पे निकालिएगा, अगर तोड़िएगा तो बहुत समय लग जाएगा, अगल अलग तोड़िएगा तो फिर समय लग जाएगा। रेशियो पे निकालिएगा तो रेशियो कितना आएगा, एक बट्टे सत्ताईस आएगा, यानी एक और सत्ताईस के रेशियो आएगा, यानी एक से कितना हो गया सत्ताईस गुना, एक गुना सत्ताईस बढ़ गया, तो ये कितना गुना हो जाएगा, सत्ताईस गुना के बराबर क्या होगा इसका आयतन बढ़ जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्योंकि एमसी टाइप क्वेश्चन है तो इसको करने की जरूरत ना है, डीपली नहीं है, तो हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन 44, एक घनाभ के संलग्न फलकों का क्षेत्रफल तीन वर्ग मात्रक है, चार वर्ग मात्रक है और छह वर्ग मात्रक है, तो घनाभ का आयतन निम्नलिखित में से क्या होगा। देखो फलकों का क्षेत्रफल दिया हुआ है, घनाभ का फलक का क्षेत्रफल दिया हुआ है, इसका क्षेत्रफल पहले निकालो, क्या होता है घनाभ का क्षेत्रफल। इस क्वेश्चन को तुम लोग करो, तुम लोग के लिए छोड़ रहे, घनाभ का क्षेत्रफल दिया हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन को तुम लोग करके हमको कमेंट में आंसर बताना, आसान ही क्वेश्चन है, नहीं छोड़ छोड़ रहे तुम लोग को, इसलिए तुम लोग कम से कम करो तो, क्वेश्चन अच्छा है इसको करो, कम से कम करके दिखाओ हमको। थ्री वर्ग मात्रक है, चार वर्ग मात्रक है और छह वर्ग मात्रक है, तो घनाभ का आयतन क्या होता है इसको निकालो तुम लोग। L into B into H हम बता दे रहे फॉर्मूला होता है, संलग्न फलकों का क्षेत्रफल दिया हुआ है, ये और ये और ये, ठीक है। इसका क्या होगा, आयतन निकालना है तुम लोग को, बना के बना के हमको दिखाना, कमेंट में इसका आंसर बताना क्या होगा, ठीक है।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग 45 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। 45 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है? 45 नंबर क्वेश्चन, मूल थ्री माइनस थ्री हो तो द्विघात समीकरण निम्नलिखित में से क्या होगा? एक मूल दिया हुआ थ्री है तो एक मान लेते हैं कि अल्फा बराबर थ्री है, और एक मान लेते हैं बीटा मूल है तो बीटा बराबर माइनस थ्री है। तो द्विघात समीकरण क्या होगा? द्विघात समीकरण भी पता है क्या होता है, x square minus alpha plus beta into का क्या, एक्स प्लस में क्या होता है अल्फा बीटा बराबर जीरो। द्विघात समीकरण निकालो यहाँ से, x square minus alpha plus beta, alpha plus beta जोड़ो, अल्फा प्लस बीटा को जोड़ोगे तो कितना होगा, थ्री माइनस थ्री जीरो तो आ गया, zero into x plus alpha into beta कितना है, इस दोनों का मल्टीप्लाई करो, इस दोनों का मल्टीप्लीकेशन कितना होगा, इस दोनों का मल्टीप्लीकेशन थ्री इंटू थ्री कितना होगा, थ्री गुना माइनस थ्री कितना होता है, माइनस का नाइन, तो ये कितना आ जाएगा, माइनस का नाइन के बराबर, तो minus nine is equal to कितना, जीरो। इस ऑप्शन में ऐसा दिख रहा है, ऑप्शन ऐसा नहीं है, ऑप्शन सोल्व करके ला लो। X square minus nine is equal to क्या होगा, zero, x square minus nine is equal to क्या होगा, जीरो। यही इसका क्या होगा, द्विघात समीकरण हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, forty six number question. Forty six है, यदि चोर चार पाँच नौ ग्यारह और एक्स का मान सात है तो एक्स का मान क्या है, चार पाँच नौ ग्यारह दिया हुआ है, ठीक है, चार पाँच नौ ग्यारह और एक्स का माध्य कितना है, सात है, तो एक्स का मान ज्ञात करो। माध्य वाला क्वेश्चन आसान है, तुम लोग पढ़ा भी होगा, छोड़ दे इसको, बना के दिखाओगे, बना के दिखा देना, आसान सा क्वेश्चन है, सबको जोड़ देना बाई एक दो तीन चार पाँच संख्या है तो बट्टे पाँच बराबर पैंतीस होगा, सबको जोड़ के एक्स का मान क्या होगा निकाल देना, एक्स का मान निकल के आ जाएगा। क्वेश्चन को छोड़ रहे हैं हम लोग, तुम लोग खुद से करना इस क्वेश्चन को, ठीक है। कुछ क्वेश्चन करो तभी तो समझ में आएगा जो हम लोग क्या कर रहे हैं, पढ़े कि नहीं पढ़े, क्या पढ़े साल भर में, उस क्वेश्चन को करना जरूरी है। सारे क्वेश्चन का हम लोग डिस्कशन करवा दे रहे हैं, कुछ क्वेश्चन छोड़ भी रहे हैं ताकि उसको आप लोग करके चले जाओ। एक द्विघात समीकरण c x square minus b x plus a बराबर जीरो में डी बराबर जीरो तो मूल बी का मान निम्नलिखित में से क्या होगा, मूल द्विघात समीकरण दिया हुआ है सी एक्स स्क्वायर, ठीक है, चलो c x square minus b x plus a बराबर जीरो, डी बराबर जीरो तो मूल बी का मान सॉरी मूल बीटा का मान निम्नलिखित में से क्या होगा, बीटा यहां से निकालो। देखो हम लोग पढ़े हैं कि alpha plus beta is equal to क्या होता है, minus b by a, alpha into beta बराबर क्या होगा, सी बाई ए। तो बीटा का बीटा का मान निम्नलिखित में से क्या होगा, यहाँ से अल्फा प्लस बीटा का मान बिठा दो, यहाँ से अल्फा इंटू बीटा का मान बिठा दो, ठीक है, अल्फा इंटू बीटा का मान बिठा दो और यहाँ से बीटा का मान निकाल के आ जाओ। तो बीटा का मान क्या होगा, तुम लोग बताना बीटा का मान क्या होगा। हम लोग करवा चुके हैं इस क्वेश्चन को क्लास में भी, ठीक है, कितना बार करवा चुके हैं इस क्वेश्चन को। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 48।
48 क्या होगा, यदि मूलों का योगफल छह है, गुणनफल माइनस सोलह, द्विघात समीकरण से क्या होगा, मूल का योगफल दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, मूल का योगफल। ये भी तो आसान क्वेश्चन है। अल्फा प्लस बीटा दिया हुआ है, सारा का थोड़ा थोड़ा हम अब कर दे रहे हैं, करना तुम लोग को खुद से है। अल्फा प्लस बीटा दिया हुआ है और अल्फा इंटू बीटा दिया हुआ है, कितना है, माइनस सोलह है। तो द्विघात समीकरण निम्नलिखित से क्या होगा, तो द्विघात समीकरण अभी तुरंत बताएं, पीछे नंबर क्वेश्चन, पिछला क्वेश्चन देख लेना, यहाँ पे इस दोनों का वैल्यू बिठा देना, क्या होगा इसका द्विघात समीकरण आ जाएगा, आ जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। तुम लोग करना, छोड़ रहे हैं क्वेश्चन को हम इसीलिए, तुम लोग करेगा इसलिए छोड़ रहे हैं, करके बताओ, नहीं बनेगा हम बताएंगे, हम है ना, हम क्यों हैं, हम तो है। चलो एक घनाभ के तीन संलग्न फलकों का क्षेत्रफल X square Y square Z square, तो इसका आयतन भी बराबर होगा, तो तीनों का गुणा कर दो, X square Y square Z square क्या होगा, इसका आयतन हो जाएगा, आंसर यहाँ से निकल के आ जाएगा। इसका क्या होगा, तुम लोग बना के देखना, इसका क्या होगा, आंसर आ जाएगा। चलो हम लोग आज देखे 49 क्वेश्चन, यानी 50 क्वेश्चन देखे, इसमें एक क्वेश्चन कहीं से मिस्टेक हो गया था, गैप था इसमें, तो हम लोग 49 क्वेश्चन टोटल देखे हैं। कितना क्वेश्चन देखे हैं, 49 क्वेश्चन देखे। आप लोग कमेंट करके बताइए आप लोग को 49 में से कितना क्वेश्चन सही हुआ, आप 49 से कितना क्वेश्चन सही किए, कितना क्वेश्चन सही किए, यहाँ से आपको पता चल जाएगा, क्योंकि ये बेसिक सा क्वेश्चन था, ये बेसिक सा क्वेश्चन था। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जो लाएंगे ये क्वेश्चन थोड़ा सा इसका लेवल अप करके आएंगे, ठीक है। इसका लेवल क्या होगा, अप आएगा ये, ठीक है। तो हम लोग, आप लोग बताना इसमें कमेंट में बताना कितना क्वेश्चन आप लोगों का क्या हुआ, सही हुआ। क्वेश्चन सही अगर फोर्टी टू फोर्टी थ्री के आसपास है तो आप लोग समझ लीजिए बेस्ट स्टूडेंट है। 43 और 42 के आसपास है तो आप लोग क्या है, बेस्ट स्टूडेंट है, ठीक है। क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आते हुए भी गलती हो जाती है, तो उस क्वेश्चन को आप उसका, क्योंकि 100 क्वेश्चन है तो कोई ज़रूरी नहीं है हर क्वेश्चन को क्या करना है, लेके चलना है। तो 100 क्वेश्चन में से हमको क्या करना है, 50 क्वेश्चन ही बनाना रहता है, ऑब्जेक्टिव 50 ही बनाना रहेगा। उस 50 क्वेश्चन को आप लोग जो आसान सा लगेगा, जो लगेगा थोड़ा सा कन्फ्यूजन है उसको छोड़ के जाइएगा और बाद में क्या करिएगा आप लोग सोल्व करके जाइएगा। सिर्फ 85 क्वेश्चन टच करना है आप लोगों को, 50 क्वेश्चन ही बनाना है, 50 से ज़्यादा करिएगा तो फिर सीरियल बाय क्या होगा उसका, 1 से 50 तक काउंट होगा, बाद में आके उसका कोई वैल्यू नहीं रह जाएगा। आप सही भी बना रहे तो उसका कोई वैल्यू नहीं रह जाएगा। तो ऐसा, ऐसा कीजिएगा, जो क्वेश्चन 1 से 50 तक जो आपको लगे, जो बेस्ट क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को करिएगा, ठीक है। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जो मिलेंगे एक नए शानदार जोरदार क्या करेंगे, सवालों के साथ जुड़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट सेशन में। और हम लोग यहाँ से आज क्लास की से-, सेवा क्या करते हैं, समाप्त करते हैं, ठीक है। आप लोग तैयारी करते रहिए। ये जो सीरीज चल रहा है ये सीरीज Sarvottam Coaching Institute के यूट्यूब चैनल से आपको क्या होगा, मिल जाएगा। इसमें कई सारे वीडियो होंगे, उसका लिंक जो होगा क्या हम लोग डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, वहाँ से आप लोग वहाँ से क्या करिएगा, वीडियो जाके हर सीरीज का देख लीजिए। वहाँ पे प्लेलिस्ट बना हुआ है, मैथ का प्लेलिस्ट, साइंस का प्लेलिस्ट, एसएसटी का प्लेलिस्ट, हिंदी का प्लेलिस्ट, सारे प्लेलिस्ट आपको क्या होंगे एक ही जगह पे मिल जाएंगे, कहीं भटकने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये यूट्यूब चैनल आप लोगों के लिए ही बनाया गया है ताकि आप लोग क्या कर सके, इस एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क को प्राप्त कर सके, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम लोग एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप एग्जाम की तैयारी करते रहिए, ठीक है। हम लोग का आगाज क्या है, बहुत ही अच्छा रहा है और आप लोग का रिस्पांस वीडियो का भी बहुत अच्छा रहा है। तो हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आगाज मस्त है तो अंजाम भी क्या होगा, ज़बरदस्त होगा। अगर आगाज मस्त है तो अंजाम हम लोग का क्या होगा, ज़बरदस्त होगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।